Hello guys, welcome back to UGC NET Literary Sphere. So guys, आज की ये जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे 50 most important plays for UGC NET and other competitive exam in the field of English literature. तो ये जो वीडियो है ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाली है आप लोगों के लिए, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा एंड तक। और शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहला जो वर्क है, जो प्ले है हमारा, वो है हैमलेट। तो सबको पता है कि विलियम Shakespeare का कितना इंपॉर्टेंट वर्क है ये। नेक्स्ट है मैकबेथ, जो कि अगेन विलियम Shakespeare का लिखा हुआ है। थर्ड जो प्ले है वो है ओथेलो, जिसको कि अगेन विलियम Shakespeare ने लिखा है। एंड नेक्स्ट है हमारा किंग लियर, जो कि अगेन जो विलियम Shakespeare हैं उनका लिखा हुआ वर्क है। नेक्स्ट है हमारे पास रोमियो एंड जूलियट, जिसको अगेन विलियम Shakespeare ने लिखा है। जो हमारा सिक्स्थ प्ले है वो है डॉक्टर फोस्टस, जिसको कि क्रिस्टोफर मार्लो ने लिखा है। नेक्स्ट है the importance of being earnest, जिसको लिखा है ऑस्कर वाइल्ड ने। नेक्स्ट जो प्ले है हमारा वो है अ डोल्स हाउस, जिसको कि हेनरिक इब्सन ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट है हमारे पास वेटिंग फॉर गोडॉट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है जिसको कि सैमुअल बकेट ने लिखा है। नेक्स्ट हमारे पास है एंटन, एंटन चेको का लिखा हुआ द चेरी ऑर्चर्ड, जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़रूर करना है आप लोगों ने। नेक्स्ट हमारा जो वर्क है उसको लिखा है जॉन गे ने, जिसका नाम है द बेगर्स ओपेरा। तो बेगर्स ओपेरा जॉन गे का लिखा हुआ एक वर्क है। नेक्स्ट है हमारे पास डेथ ऑफ अ सेल्समैन, ये अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसको कि आर्थर मिलर ने लिखा है। नेक्स्ट है हमारे पास द क्रूशिबल, जिसको कि आर्थर मिलर ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट है long day's journey into night, जिसको कि यूजेन ओनील ने लिखा है। नेक्स्ट हमारा वर्क है द राइवल्स, जिसको कि लिखा है आर बी शेरिडन ने। और जो राइवल वर्क है इसमें मेलाप्रोपिज्म एक टर्म है जो कि यूज़ की गई थी, तो इस टर्म के ऊपर पहले भी काफ़ी बार क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो आप एक बार इस टर्म के बारे में ज़रूर रीड कर लीजिएगा और इस वर्क को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the school for scandal by R B Sheridan. और school for scandal is also very very important. इनकी जो फर्स्ट लाइन है वो ज़रूर कर लीजिएगा, कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, लाइक कितने एक्ट्स हैं टोटल इसमें, तो वो ज़रूर आपको पता होने चाहिए। और इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनसे कि, आ, लाइक जो फर्स्ट सीन है हमारा वो उस वो कहाँ पर लाइक सेट किया गया है, इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो वो चीज़ें आपने डिटेल में अच्छे से ज़रूर करनी है। नेक्स्ट है हमारे पास the playboy of western world, जिसको कि लिखा है जे एम सिंज ने। नेक्स्ट वर्क है ओडिपस रेक्स, जिसको कि सोफोक्लीज ने लिखा है। देन यूरिपिडस का लिखा हुआ वर्क है मीडिया, जो कि अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास शी स्टूप्स टू कॉन्कर, जिसको कि ओलिवर गोल्डस्मिथ ने लिखा है। तो ओलिवर गोल्डस्मिथ के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक ऐसे पर्सन है जिन्होंने You know हर एक योनर में काम किया है। लाइक इनकी जो पोएम है, पोएम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन्होंने द डिजर्टेड विलेज नाम की एक पोएम लिखी थी, that is very very important. इसके अलावा इनका ये जो प्ले है शी स्टूप्स टू कॉन्कर, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इनका एक और वर्क है द विकार ऑफ द वेकफील्ड, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इनका हर एक जॉनर में आपको वर्क देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट है राइटर ये, तो इनको ज़रूर अच्छे से करना है। नेक्स्ट जो वर्क है हमारे पास वो है एंटीगन, जिसको कि अगेन सोफोक्लीज ने लिखा है। नेक्स्ट वर्क है द एल्केमिस्ट, जिसको कि लिखा है बेन जॉनसन ने। नेक्स्ट वर्क है वॉलपॉन, जिसको कि बेन जॉनसन ने लिखा है। नेक्स्ट वर्क है द डचेज ऑफ माल्फी, बहुत ही अच्छी स्टोरी है, ज़रूर पढ़नी है आपने। इसको लिखा है जॉन वेबस्टर ने। नेक्स्ट है एवरी मैन, और एवरी मैन के जो राइटर है वो पता नहीं है, अनोनिमस है, ठीक है जी। तो ये ज़रूर कर लेना है। एवरी मैन में से पहले भी बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं, तो अच्छे से इसको एक बार ज़रूर रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट है मिसेज वॉरेंस प्रोफेशन, जिसको लिखा है जी बी शॉ ने। नेक्स्ट वर्क जो है हमारा वो है मिस एंथ्रोप, द मिसएंथ्रोप, जिसको कि मॉलियर ने लिखा है। नेक्स्ट है a street car named Desire, जिसको लिखा है टेनेसी विलियम्स ने। नेक्स्ट है who's afraid of Virginia Woolf, जिसको कि एडवर्ड एल्बी ने लिखा है। काफ़ी बार इस वर्क में से क्वेश्चन भी आए हैं, तो अच्छे से ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट है six characters in search of an author, जिसको कि लिखा है ल्यूगी पिरंडेलो ने। नेक्स्ट है हमारे पास आर्म्स एंड द मैन, जिसको कि अगेन जी बी शो ने लिखा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ ने अपने सिलेबस में इस वर्क को मेंशन भी कर रखा है, तो इसको ज़रूर करना अच्छे से। नेक्स्ट है जी बी शो का लिखा हुआ पिगमैलियन। नेक्स्ट वर्क है द बर्थडे पार्टी, जिसको लिखा है हेरोल्ड पिंटर ने। हेरोल्ड पिंटर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर हैं, इनके जितने भी वर्क्स हैं उनको अच्छे से ज़रूर करिएगा आप, और हेरोल्ड पिंटर के बारे में भी अच्छे से पढ़ना, बिकॉज काफ़ी बार क्वेश्चन आए हैं हेरोल्ड पिंटर के वर्क से। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है द होम कमिंग, जिसको कि अगेन हेरोल्ड पिंटर ने लिखा है। नेक्स्ट है the good women of Szechuan, जिसको कि लिखा है बर्टोल्ट ब्रेस्ट ने। नेक्स्ट है mother courage and her children, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है, इसको भी बर्टोल्ट ब्रेस्ट ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट है हमारे पास द टेम्पेस्ट, जिसको विलियम Shakespeare ने लिखा है। ट्वेल्थ नाइट को विलियम Shakespeare ने लिखा है। एंड इसके अलावा the merchant of Venice work भी विलियम Shakespeare का लिखा हुआ एक यू नो वर्क है। तो विलियम Shakespeare बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको अच्छे से डिटेल में हमने ज़रूर करना है। नेक्स्ट है हमारे पास द डचेज ऑफ पदुआ, जिसको कि ऑस्कर वाइल्ड ने लिखा है। नेक्स्ट वर्क है हमारे पास लुक बैक इन एंगर, जिसको कि जॉन ओसबॉर्न ने लिखा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है ये लुक बैक इन एंगर।
अच्छे से ज़रूर करिएगा। ये जो वर्क है इसी में हमें वो टर्म मिली थी एंग्री यंग मैन वाली। तो एंग्री यंग मैन टर्म जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वर्क को अच्छे से ज़रूर करना आप लोग। नेक्स्ट है क्रैप्स लास्ट टेप, जो ये है इसको सैमुअल बकेट ने लिखा है। पहले मैंने आपको सैमुअल बकेट का एक और वर्क बताया था वेटिंग फॉर गोडोट, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क हैं ये। नेक्स्ट है द जू स्टोरी, जिसको लिखा है एडवर्ड एल्बी ने। नेक्स्ट है no exit written by Jean Paul Sartre. Next है हमारे पास द बर्थडे पार्टी, जिसको लिखा है हेरोल्ड पिंटर ने। नेक्स्ट वर्क जो है हमारे पास उसका नाम है a view from the bridge, तो ये जो वर्क है इसको आर्थर मिलर ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट है cat on a hot tin roof, जिसको लिखा है टेनेसी विलियम्स ने। देन हमारे पास है द बर्थडे पार्टी, जिसको कि हेरोल्ड पिंटर ने लिखा है। देन है द बाल्ड सोप्रोन सोप्रानो, जिसको कि यूजेन आइनेस्को ने लिखा है। एंड जो लास्ट वर्क है आज की लिस्ट का वो है द केयर टेकर, जिसको कि अगेन हेरोल्ड पिंटर ने लिखा है। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्क थे जो कि आपके एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है। वैसे तो जितने भी मैंने वर्क बताए हैं उनमें से क्वेश्चन पहले आ चुके हैं, UGC NET में भी क्वेश्चन आए हैं। इसके अलावा जो भी हमारे मास्टर कैडर या फिर जितने भी स्टेट एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो एचपीएससी लेती है चाहे वो पीपीएससी लेती है, कोई भी स्टेट एग्ज़ाम है, उन सब में इन प्लेस से क्वेश्चन आ रखे हैं। तो ये कुछ ऐसी लिस्ट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हो सके तो ये सारे के सारे वर्क आप ज़रूर कीजिएगा। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video and if you like the video don't forget to like, share and subscribe. And if there is any doubt you guys can ask me in the comment section below. And thank you so much for watching the video guys.